Biology practice set series में आज हम Phylum Platyhelminthes के क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे और इसके पहले हम फाइलम प्रोटोजोआ, फाइलम पोरीफेरा और फाइलम सीलेंट्रेटा की वीडियो अपलोड कर चुके हैं। अगर आपने उन वीडियो को नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाकर के उन वीडियो को देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर एक है, सिस्टोसोमा को सामान्यतः कहते हैं। Schistosoma is commonly called liver fluke, dog tapeworm, blood fluke या सीप फ्लूक। तो जो सिस्टोसोमा होता है ना, उसको हम क्या कहते हैं, सामान्यतः रुधिर फ्लूक कहते हैं, यानी कि ब्लड फ्लूक। और ये जो है क्या होता है, मनुष्य की जो रुधिर वाहिनियाँ होती हैं ना, उनमें ये परजीवी होता है। तो क्वेश्चन नंबर एक का करेक्ट ऑप्शन क्या होगा, सी। क्वेश्चन नंबर टू है, किस वर्ग के जंतुओं में आहार नाल अनुपस्थित होती है? Alimentary canal is absent in the animals of class. तो ये जो है ये क्लास हैं, जो वर्ग दिए हुए हैं इनके नाम। तो कह रहा है किस वर्ग के जंतुओं में आहार नाल अनुपस्थित होती है, नेमेटोडा, सेस्टोडा, ट्रीमेटोडा या फिर टर्बेलेरिया। तो जो Platyhelminthes है उसका जो एक क्लास है सेस्टोडा, बी ऑप्शन। सेस्टोडा के जो एनिमल्स होते हैं ना, वो क्या होते हैं, वर्टिब्रेट्स के अंतःपरजीवी होते हैं। ठीक है, वर्टिब्रेट्स के अंतःपरजीवी होते हैं और इनमें जो है आहार नाल जो होती है वो अनुपस्थित होती है, एब्सेंट होती है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, इनमें से कौन सा एक Platyhelminthes का लक्षण है? Which of these is a characters of Platyhelminthes? Radial symmetry, triploblastic या मेटामेरिक सेगमेंटेशन या ऑल ऑफ these, ये सभी। तो जो Phylum Platyhelminthes है, इनके जो जंतु मतलब जो एनिमल्स होते हैं वो क्या होते हैं, वो ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं। ठीक है, वो ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं, यानी कि इसी को हिंदी में बोलेंगे त्रिस्तरीय होते हैं, क्योंकि इनमें क्या होता है, तीन जर्मिनल लेयर होते हैं। कौन कौन से, एक्टोडर्म, एंडोडर्म और मीसोडर्म। तो यहाँ पर क्या होगा, ये ट्रिप्लोब्लास्टिक, बी ऑप्शन करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर फोर है, which one of the following is correctly match. कह रहा है इनमें से जो है सबसे सही ऑप्शन चुनिए, करेक्टली मैच सुमेलित कीजिए इसमें से। तो इसमें से देखिए ए नंबर कह रहा है टीनिया ट्रीमेटोडा, बी कह रहा है इकाइनोकोकस टर्बेलेरिया और सी है सिस्टोसोमा ट्रीमेटोडा और डी है प्लेनेरिया सेस्टोडा। तो इसमें से कह रहा है कि करेक्टली मैच कौन सा है। तो देखिए जो सिस्टोसोमा है ना, वो क्या होता है, ट्रीमेटोडा वर्ग, ट्रीमेटोडा वर्ग के अंतर्गत आते हैं। कौन सा? सिस्टोसोमा। तो यहाँ पर जो है ये सही है बस, तो यानी कि सी ऑप्शन सही है। ठीक है, सी ऑप्शन, जो सिस्टोसोमा है ये ट्रीमेटोडा वर्ग के अंतर्गत आते हैं। तो कह रहा है ना कि करेक्टली मैच, तो सी ऑप्शन करेक्टली मैच है। और इसके अलावा देख लेते हैं, देखिए जो प्लेनेरिया है, ये जो है प्लेनेरिया, ये क्या होता है, टर्बिलेरिया क्लास में आता है। और जो इकाइनोकोकस है ना, ये वाला इकाइनोकोकस, ये सेस्टोडा क्लास में सम्मिलित है। ठीक है, और टीनिया जो है वो सेस्टोडा क्लास में आता है। यहाँ पे टीनिया के आगे ट्रेमाटोडा लिखा है ना, ट्रीमेटोडा, तो टीनिया जो है ट्रीमेटोडा में नहीं, टीनिया जो है सेस्टोडा क्लास में आता है। तो कह रहा है ना कि करेक्टली मैच कौन सा है, तो यानी कि सी ऑप्शन करेक्टली मैच है। जो सिस्टोमा है वो ट्रीमेटोडा वर्ग के अंतर्गत आता है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, ज्वाला कोशिकाएं मुख्य उत्सर्जी संरचना है। Flame cells are main excretory structure of. देखिए इनका जो ना क्या होता है कि जो ज्वाला कोशिकाएं हैं वो आग की जो लौ होती है, ज्वाला होती है, फ्लेम होती है, ये कुछ उसके आकार की तरह दिखाई देती हैं, इसलिए इनको ज्वाला कोशिकाएं कहते हैं। तो कह रहा है कि ये मुख्य उत्सर्जी संरचनाएं हैं, ये किसकी हैं? ये Phylum Platyhelminthes की, Phylum Platyhelminthes की ये जो ज्वाला कोशिकाएं हैं ये क्या होती हैं? ये मुख्य उत्सर्जी संरचना होती हैं और ये उत्सर्जन से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, फीता कृमि अपना भोजन अवशोषित करता है, टेप वार्म इसी को कहते हैं। ठीक है, तो ये कह रहा है कि tape worm absorbs food through, फीता कृमि अपना भोजन किस प्रकार से अवशोषित करता है? सकर के द्वारा, हुक्स के द्वारा, रोस्टेलम के द्वारा या जनरल सरफेस से। तो जो फीता कृमि होता है वो क्या होता है कि जो पोषक तत्व होते हैं ना, पोषक जो तत्व होते हैं वो सामान्य सतह से, सामान्य सतह से विसरण के द्वारा अंदर लिए जाते हैं। और टेप वर्म में पता है कि आहार नाल का क्या होता है, अभाव, अभाव होता है। तो यहाँ पर जो है करेक्ट ऑप्शन कौन सा होगा? कह रहा है कि अपना भोजन अवशोषित करता है, general surface, D option correct होगा। क्वेश्चन नंबर सेवन है, चपटे कृमि में गुदा अनुपस्थित है एक, यानी कि कह रहा है कि absence of anus in flat worm is a, क्या है? एक प्राइमरी है, एक्विजिशन है, सेकेंडरी एक्विजिशन है, या फिर स्पेशलाइजेशन है, या फिर कह रहा है डिजनरेशन है। तो जो चपटे कृमि में जो गुदा अनुपस्थित होती है ना, वो एक क्या है, वो एक अद्वितीय उदाहरण है, यानी कि स्पेशलाइजेशन है। सी ऑप्शन करेक्ट होगा।
क्वेश्चन नंबर एट, किस परजीवी वर्ग में घोंघा एक मध्यस्थ पोषक है? In which parasitic class the snail is definitely one of the intermediate host. तो इसमें से जो ट्रीमेटोडा क्लास के जो एनिमल्स होते हैं ना, वो पता है कि जो है क्या होते हैं, वो अंतः परजीवी होते हैं या फिर बाह्य परजीवी भी होते हैं, चपटे कृमि होते हैं। तो इस क्लास में जो है घोंघा एक क्या होता है, एक इंटरमीडिएट हो, होस्ट होता है। तो यहाँ पर डी ऑप्शन करेक्ट होगा, ट्रीमेटोडा। क्वेश्चन नंबर नाइन है, द फंक्शन ऑफ, यहाँ पर जो है देखिए ये जो है क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे कह रहा है कि जो ये लॉर की कैनाल है, ठीक है, the function of Laurer's canal in Fasciola hepatica is, Fasciola hepatica में लॉर्स कैनाल का कह रहा है कार्य क्या है, फंक्शन क्या है, एक्सक्रेशन है, सिक्रेशन है, या act as a copulatory passage है, या नन ऑफ the, जिनमें से कोई नहीं। तो जो लॉरर की जो नलिका होती है वो क्या होती है, वो अंडवाहिनी, जो अंडवाहिनी जो होती है वहाँ से जो है एक छोटी पेशीय कॉपुलेटरी ट्यूब निकलती है, जिसे क्या कहते हैं, लार की नली कहते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर सी ऑप्शन करेक्ट होगा, act as copulatory passage. Question number ten है, मीसले पार्क मांस का कारण है। The reason for the measly pork flesh is the, तो कह रहा है कि जो मीसले पॉर्क जो मांस होता है वो किस कारण से होता है, किसकी उपस्थिति के कारण से होता है, हेक्साकैंथ की उपस्थिति के कारण, सिस्टी सर्कस की उपस्थिति के कारण, या फिर प्रोग्लोटिड्स की उपस्थिति के कारण, या फिर सरकेरिया की उपस्थिति के कारण। तो इसमें क्या होता है कि जो मीसले पॉर्क होता है ना, उसको जानते हो जो सुअर का मांस होता है, जो सुअर का मांस होता है उसमें क्या होता है कि सिस्टी सर्कस जो है उसमें लार्वा होते हैं, वो सिस्टी सर्कस लार्वा से अत्यधिक संक्रमित होता है, तो उसे क्या कहते हैं, मीसले पॉर्क कहते हैं। और, और हमें पता है कि जो टीनिया का जो एक लार्वा अवस्था होती है उसे हम क्या कहते हैं, सिस्टी सर्कस कहते हैं। टीनिया की एक लार्वा अवस्था है सिस्टी सर्कस, ठीक है, तो उसकी उपस्थिति के कारण से होता है। तो अब हमें पता चल गया, तो इसका क्वेश्चन का करेक्ट ऑप्शन क्या होगा, बी ऑप्शन होगा। ठीक है, बी ऑप्शन, सिस्टी सर्कस की उपस्थिति के कारण इसको ऐसा कहते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, टीनिया अपना भोजन ग्रहण करता है। जो टीनिया है कह रहा अपना भोजन किस प्रकार से ग्रहण करता है, क्योंकि हमें पता है कि इसमें एलिमेंट्री कैनाल तो एब्सेंट होती है, ठीक है, तो ये जो अपना भोजन ग्रहण करेगा ना वो क्या कर, किससे करेगा, बॉडी वॉल से करेगा, ठीक है, देह भित्ति के द्वारा करेगा ये। तो यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर बारह है, टीनिया सेजिनेटा टीनिया सोलियम से भिन्न है क्योंकि इसमें अनुपस्थित होता है। यानी कि कह रहा है कि Taenia saginata differs from Taenia solium as it lacks. ऐसा क्या होता है कि टीनिया सेजिनेटा टीनिया सोलियम से भिन्न होता है, किसके कारण होता है? तो रोस्टेलम, सकर्स, स्कोलेक्स या कह रहा है नन ऑफ these, इनमें से कोई नहीं। तो देखिए जो टीनिया सोलियम होता है ना, टीनिया सोलियम के स्कोलेक्स भाग में क्या होता है कि रोस्टेलम, सकर्स और हुक पाए जाते हैं, ठीक है, ये पाए जाते हैं। जबकि जो टीनिया सेजिनेटा होता है उसमें रोस्टेलम, ये वाला रोस्टेलम और हुक्स नहीं पाए जाते हैं। तो कह रहा है ना कि क्योंकि इसमें अनुपस्थित होता है, क्या अनुपस्थित होता है, यानी कि रोस्टेलम और हुक। तो यहाँ पे ऑप्शन में क्या दिया गया है, रोस्टेलम। तो ये ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा कि इसमें रोस्टेलम नहीं होते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह है, in Fasciola hepatica the secretion of Mehlis glands is to. Mehlis glands का जो सिक्रेशन होता है उसका जो है क्या कार्य होता है? तो क्वेश्चन नंबर तेरह का ए ऑप्शन है lubricate the uterus, harden the capsule, activate the sperms, do all of the above work. तो इसमें से देखिए जो मेहली ग्लैंड्स होती हैं वो एक क्या है, कोशिकीय ग्रंथियों का एक गुच्छा होता है, ठीक है, एक कोशिकीय ग्रंथियों का क्या होता है, गुच्छा होता है। और इसमें निकलने वाला जो लिक्विड होता है वो यूटेरस को चिकना बनाता है और स्पर्म भी एक्टिव रहते हैं। और इसी स्राव के कारण जो पीतक ग्रंथ होती, ग्रंथियां होती हैं, कोशिकाएं, वो कवच गोलिकाओं को मुक्त कर देती हैं। यानी कि डी ऑप्शन इसमें से करेक्ट होगा, ऑल ऑफ the above, सभी। क्वेश्चन नंबर चौदह है, bladder worm is a larva of Obelia, silk moth, Taenia या नेरिस। तो जो ब्लैडर वॉर्म लार्वा है वो क्या है, टीनिया सोलियम की लार्वा अवस्था है, ठीक है, टीनिया सोलियम की लार्वा अवस्था है। इसी को सिस्टी सर्कस या ब्लैडर वर्म कहते हैं। यानी कि जो ब्लैडर वर्म है इसी को हम सिस्टी सर्कस लार्वा भी कहते हैं। तो ये किसका है, टीनिया सोलियम का है। तो यहाँ पर सी ऑप्शन करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर अगला है, प्रमोचन क्रिया होती है, apolysis is the process of. तो इसमें से देखिए क्या है, कह रहा कोशिका पाचन है या फैगोसाइट का नष्ट होना है, अंडपूर्ण देह खंड का मुख्य शरीर से अलग होना है या अनिषेचित अंडे का विकास है। तो जो अपूर्ण खंड देह, अपूर्ण देह खंड का जो मुख्य शरीर से क्या है, अलग होना है, ये एपोलिसिस कहलाता है। तो इसमें से सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर सोलह है, ऑस्मोट्रॉफी पाई जाती है, osmotrophy is found in Asterias में, पैलीमॉन में, पाइला में या टीनिया में। तो जो ऑस्मोट्रॉफी होती है वो क्या है, टीनिया में अपने शरीर के अंदर लिक्विड के बीच क्या होता है कि संतुलन बनाने, ठीक है, संतुलन बनाने को ऑस्मोट्रॉफी कहते हैं। तो यहाँ पे डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। किसमें पाई जाती है, टीनिया में पाई जाती है। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, यकृत कृमि के जीवन चक्र की वह अवस्था जो प्राथमिक पोषद को संक्रमित करती है वह कौन सी है। यानी कि कह रहा है कि ऐसी वो कौन सी लार्वा अवस्था है जो प्राथमिक पोषद को इन्फेक्टेड करती है। Stages of the life history of the liver fluke which infects the primary host is cercaria, redia, miracidium या फिर मेटासर्केरिया। तो इसमें से जो मेटासर्केरिया है यानी कि डी ऑप्शन, ठीक है, मेटासर्केरिया वाला ये जो लार्वा है ये क्या करता है, पशु भेड़ आदि को संक्रमित करता है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर अगला है, the secondary host of Taenia is, कह रहा कि जो टीनिया है उसका सेकेंडरी होस्ट क्या होता है, मैन है, स्नेल है, पिग है या फिर डॉग है। तो इसमें से जो सेकेंडरी होस्ट है टीनिया का वो है पिग, यानी कि सी ऑप्शन करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर अगला है, hexacanth larva is found in, तो ये जो है हेक्साकैंथ जो लार्वा है वो टीनिया सोलियम में पाया जाता है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर अगला है, एलोजेनेसिस एक प्रकार का पीढ़ी एकांतरण है जो पाया जाता है पैरामीशियम में, लीवर फ्लूक में, मोनोसिस्टिस में या फिर स्नेल में। Allogenesis is a type of alternation of generation and is found in, किस में पाया जाता है? तो ये पाया जाता है लीवर फ्लूक में, ठीक है, बी ऑप्शन ये करेक्ट होगा। होता क्या है कि जब असेक्सुअल स्टेज, असेक्सुअल स्टेज क्या होती है कि अल्प विकसित होती है, ठीक है, और जो सेक्सुअल स्टेज होती है वो क्या होती है, अत्यधिक विकसित होती है, ये विकसित हो गई। तो ऐसा जो है पीढ़ी, ऐसी पीढ़ी एकांतरण को क्या कहते हैं, एलोजेनेसिस कहते हैं, ठीक है, तो बी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, number of excretory pore in Fasciola is, कह रहा है कि नंबर ऑफ जो है एक्सक्रेटरी पोर फैसियोला में कितने होते हैं, वन, टू, थ्री या फोर। तो इसमें से जो है फैसियोला हिपैटिका में एक होता है, तो यहाँ पर क्या होगा, ऑप्शन ए वन।
क्वेश्चन नंबर अगला है, यकृत कृमि का स्वतंत्र रूप से तैरने वाला सिलिया युक्त लार्वा कह रहा है कौन सा है? Free swimming ciliated larval stage of liver fluke is. ये सब बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो कह रहा है कि रेडिया है, मिरासीडियम है या मेटासर्केरिया है या सर्केरिया है। तो जो मिरेसीडियम जो लार्वा होता है ना वो सिलिया युक्त होता है और क्या होता है, स्वतंत्र रूप से तैरने वाला भी होता है। ठीक है, तो यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट होगा, मिरासीडियम। क्वेश्चन नंबर 23 है, इनमें से कौन सा जंतु समूह आंतरिक परजीवी नहीं है? अगर आप चैनल पर न्यू विजिट किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि जूलॉजी और बॉटनी की प्रैक्टिस सेट सीरीज आपको इसी चैनल पर प्राप्त होती रहेगी। क्वेश्चन नंबर 23 कह रहा है which of these animal groups are not endoparasite. कौन सा जंतु समूह आंतरिक परजीवी नहीं है? तो देखिए जो टर्बलेरिया है ना, ये क्या है कि ये स्वतंत्र जीवी होते हैं, तो यहाँ पर सी ऑप्शन करेक्ट होगा, आंतरिक परजीवी नहीं है। यानी कि देखिए ट्रिमेटोड्स भी हैं, सेस्टोड्स भी हैं और ये स्पोरोजोआ भी है। ये क्या है, ये प्रोटोजोआ का स्पोरोजोआ यहाँ पे ऑप्शन पे दिया गया है, लेकिन कह रहा है कि नहीं है, या नहीं, यानी कि सी ऑप्शन में जो टर्बलेरिया है वो नहीं है। 24 नंबर कह रहा है कि टीनिया सोलियम में श्वसन पाया जाता है। The types of respiration found in Taenia solium में किस प्रकार का पाया जाता है? एरोबिक, एंडो रिस्पायरेशन, स्कोटो रिस्पायरेशन या एनारोबिक। तो जो टीनिया सोलियम होता है उसमें जो है एनारोबिक या फिर एनॉक्सीबायोटिक, ठीक है, एनॉक्सीबायोटिक, एनॉक्सीबायोटिक प्रकार का जो है श्वसन होता है। तो यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है एनारोबिक, तो यहाँ पे डी ऑप्शन करेक्ट होगा। 25 नंबर, किसमें गुदा अनुपस्थित होती है? In which one of the following is the anus absent. Leech में, राउंड वर्म यानी गोल कृमि में, या अर्थवर्म केचुआ में, या फिर फ्लैट वर्म यानी कि चपटे कृमि में। तो जो चपटे कृमि होते हैं ना, फ्लैट वर्म, उसमें गुदा क्या होती है? अब्सेंट होती है, ठीक है। और ये फ्लैट वर्म क्या है? प्लेटी हेलमिन्थीज जो संघ होते हैं ना, फाइलम होते हैं, उनके प्राणियों को कहा जाता है। तो यहाँ पर कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा? डी ऑप्शन करेक्ट होगा। 26 नंबर, पाचन तंत्र नहीं पाया जाता है। Digestive system is not found in Ascaris में, टीनिया में, कॉकरोच में या फिर अर्थवर्म में। तो हमें पता है कि जो टीनिया सोलियम है उसमें क्या है, पाचन तंत्र नहीं पाया जाता है। यह अपना भोजन क्या करता है? बॉडी वॉल से, ठीक है, अपना भोजन जो है बॉडी वॉल द्वारा अवशोषित करता है। तो किसमें नहीं पाया जाता है? तो ये जो है टीनिया में नहीं पाया जाता है, यानी कि बी ऑप्शन।
27 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि which of these is not a larva of Fasciola hepatica. Fasciola hepatica का कह रहा है कौन सा लार्वा ये नहीं है इनमें से, रेडिया, स्पोरोसिस्ट, हेक्साकैंथ या मिरासीडियम। तो हमें पता है कि फैसियोला के जो लार्वा हैं कौन कौन से हैं, वो हैं रेडिया लार्वा भी है, स्पोरोसिस्ट भी है और मिरासीडियम भी है। लेकिन जो हेक्साकैंथ और सिस्टी सर्कस हैं ये क्या है, ये टीनिया के लार्वा हैं, ठीक है। तो यहाँ पे पूछ क्या रहा है, पूछ रहा है कि कह रहा फैसियोला हिपैटिका का लार्वा, पूछ रहा है कि which of these not a larva Fasciola hepatica. तो जो ये हेक्साकैंथ है ये नहीं है, ठीक है, ये किसका है, ये टीनिया सोलियम का लार्वा है। और, और एक हेक्साकैंथ के अलावा और क्या होता है टीनिया सोलियम का, एक लार्वा होता है सिस्टी सर्कस, और इसी को और क्या कहते हैं, ब्लैडर वर्म, ठीक है। तो यहाँ पर सी ऑप्शन करेक्ट होगा। 28 नंबर, द्विपार्श्वीय सममिति दिखाने वाला प्राणी, the first phylum of animal kingdom to exhibit bilateral symmetry is Arthropoda, Annelida, Mollusca, Platyhelminthes. तो इसमें से कह रहा है कि Platyhelminthes जो प्राणी है ना, मतलब Platyhelminthes जो फाइलम है वो प्राणी जगत का पहला संघ है जिसके जंतुओं में बायलेटरल सिमेट्री दिखाई दिखाई देती है। तो यहाँ पर D option. Question number 29, Fasciola hepatica किस क्लास में आता है? ट्रिमेटोडा, सेस्टोडा, टर्बलेरिया या इनमें से कोई नहीं। तो ये जो है ट्रिमेटोडा में आता है, Trematoda, A option. Question number 30, फलस, फैसियोला हिपैटिका में प्रथम विभाजन के फलस्वरूप कितनी कोशिकाएं बनती हैं? यानी कि जो डेवलपमेंट होता है ना उसका एम्ब्रियोनिक, उसमें कह रहा है कि प्रथम विभाजन के फलस्वरूप कितनी कोशिकाएं बनती हैं, 1 अनइक्वल, 2 अनइक्वल, 1 इक्वल या 2 इक्वल। तो इसमें से दो असमान कोशिकाएं बनती हैं, ठीक है, दो असमान। तो यहाँ पर कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा? बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, 2 अनइक्वल, ये 2 unequal. Question number 31, Fasciola hepatica की जो इंटेस्टाइन है वो दाहिने और बाएं दो ब्रांचेज में विभाजित हो जाती हैं, जिसे कहते हैं, क्या कहते हैं? तो इसमें से देखिए कह रहा है कि सिंसेसल कहते हैं, सीका कहते हैं, वैक्यूल कहते हैं या इनमें से कोई नहीं। तो जो फैसियोला हिपैटिका है हमें पता है कि पाचन तंत्र उसमें क्या होता है, अपूर्ण होता है, ठीक है, पाचन तंत्र अपूर्ण होता है। और आंत्र क्या है, जो है दो शाखाओं में विभाजित हो जाता है, जिसे हम क्या कहते हैं, क्रूरा या सीका कहते हैं। तो यहाँ पर बी ऑप्शन करेक्ट होगा ये।
Question number thirty two, Fasciola hepatica है एक, कह रहा कि फैसियोला हिपैटिका है वो किस प्रकार का ट्रिमेटोड है? तो ये द्विचूसक प्रकार का ट्रिमेटोड है, या कह रहा है कि एक चूसक प्रकार का ट्रिमेटोड है, या दोनों प्रकार का है, या इनमें से कोई नहीं। तो जो फैसियोला हिपैटिका होता है वो क्या है? वो द्विचूसक प्रकार का ट्रिमेटोड है, यानी कि ए ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, जननिक परिकोष्ठ के चारों ओर सीमेंट ग्रंथियां होती हैं, सीमेंट ग्लैंड जो है किसमें होती हैं? फैसियोला में होती हैं, प्लेनेरिया में होती हैं, टिनिया में होती हैं, या फिर नन ऑफ these, इनमें से कोई नहीं। तो ये होती हैं प्लेनेरिया में, यानी कि बी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। प्लेनेरिया में सीमेंट ग्रंथियां होती हैं जननिक परिकोष्ठ के चारों ओर। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, रीजनरेशन की अत्यधिक क्षमता होती है। तो इसमें जो है ना रीजनरेशन का मतलब पुनरुद्भवन की जो क्षमता कह रहा है कि होती है वो किस एनिमल्स में अत्यधिक होती है? तो ये होती है प्लेनेरिया में, डी ऑप्शन, ठीक है, प्लेनेरिया में अत्यधिक क्षमता होती है। थर्टी फाइव, थर्टी फाइव कह रहा है कि टीनिया सोलियम के शरीर में कितने प्रतिशत ग्लाइकोजन होता है? एक प्रतिशत होता है, दो प्रतिशत होता है, या टू पॉइंट वन सेवन प्रतिशत होता है, या फिर कह रहा है थ्री पॉइंट वन फाइव प्रतिशत होता है। तो जो टीनिया सोलियम होता है उसके शरीर में जो है जो ग्लाइकोजन होता है वो टू पॉइंट वन सेवन प्रतिशत होता है, यानी कि सी ऑप्शन करेक्ट होगा इसमें। Question number thirty six, question number thirty six कह रहा है कि पैरासिटिक जो एनिमल्स हैं वो कह रहा है कि हैव वेल डेवलप्ड, जो परजीवी जंतु होते हैं वो कह रहा है कि उनमें क्या सबसे बढ़िया जो है उनका जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स है या डाइजेस्टिव ऑर्गन्स है या रिस्पायरेटरी सिस्टम्स है वो क्या डेवलप होता है उनमें सबसे ज़्यादा। तो उनमें जानते हैं क्या होता है, रिप्रोडक्टिव जो सिस्टम होता है वो जो है वेल डेवलप्ड होता है, यानी कि ए ऑप्शन करेक्ट होगा। Question number thirty seven, the primary host of Fasciola hepatica is, कह रहा कि जो प्राइमरी होस्ट है फैसियोला हिपैटिका का वो क्या है? सीप है यानी कि भेड़, मैन है यानी कि आदमी, पिग है यानी कि सुअर, या फिर स्नेल है यानी कि घोंघा। तो जो प्राइमरी होस्ट होता है ना वो क्या होता है, वो भेड़ होती है, सीप, ठीक है ये। और इंटरमीडिएट होस्ट क्या होता है, वो होता है स्नेल, घोंघा होता है। तो यहाँ पे पूछ क्या रहा है, यहाँ पे पूछ रहा है प्राइमरी, तो प्राइमरी का मतलब क्या हो गया, सीप, यानी कि ए ऑप्शन करेक्ट होगा। Question number thirty eight, the primary host of Taenia solium, देखिए वहाँ पर अभी फैसियोला हिपैटिका था ना, यहाँ पे पूछ रहा है the primary host of Taenia solium. तो टीनिया सोलियम का कह रहा है कि मैन है, पिग है, सीप है या फिर कैटल है। तो जो प्राइमरी होस्ट होता है टीनिया सोलियम का वो क्या होता है, मैन होता है, ठीक है, आदमी होता है वो। तो यहाँ पर ए ऑप्शन करेक्ट होगा।
Question number thirty nine, Fasciola hepatica is present in. अब जो है फैसियोला हिपैटिका को अभी हमने देखा कि जो है ये जो है कह रहा है कि यहाँ पर प्रेजेंट होता है, किस में प्रेजेंट होता है? Liver of sheep, blood of sheep, spleen of sheep या इंटेस्टाइन ऑफ सीप। हमने तो अभी पढ़ा था ना कि प्राथमिक पोषक जो है भेड़ होता है, लेकिन अब कह रहा है कि इस, ये किसके अंदर, मतलब भेड़ में किस ऑर्गन के अंदर पाया जाता है ये, तो यहाँ पर ए ऑप्शन करेक्ट होगा, लीवर ऑफ सीप, ठीक है, भेड़ के यकृत में पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर अगला है, which of the following is a worm but not flat worm. करा कि इनमें से जो है कोई एक कृमि तो है लेकिन वो फ्लैट वर्म नहीं, यानी कि चपटा कृमि नहीं है। तो इसमें कह रहा है कि डुगेसिया नहीं है, या फिर इंटेरोबियस नहीं है, टीनिया नहीं है, या इकाइनोकोकस नहीं है। तो इसमें से कृमि तो है लेकिन वो चपटा कृमि नहीं है, वो ऑप्शन कौन सा करेक्ट होगा? बी ऑप्शन करेक्ट होगा, यानी कि इंटेरोबियस।